Pakistan में आठ फरवरी को आम चुनाव हुए। नतीजे आने से पहले सेना और Nawaz sharif की पार्टी ने वोटों में हेराफेरी करने की सारी हदें पार कर दी। इसके बावजूद Imran Khan की पार्टी से जुड़े उम्मीदवारों ने सबसे ज्यादा सीटें हासिल की, लेकिन बहुमत नहीं हासिल कर पाए। नतीजे आने के बाद से ही Imran Khan की पार्टी पीटीआई ये आरोप लगा रही है कि वोटों की गिनती में धांधलेबाजी हुई है। पीटीआई की मांग है कि चुनाव दोबारा हो। इस सारे विवाद के बीच पाकिस्तान के एक चुनाव अधिकारी ने इस्तीफा दे दिया है और ये अधिकारी ने यह दावा किया है कि चुनाव के दौरान वोटों में बड़ी हेराफेरी की गई है, जिसमें वो खुद भी शामिल थे, लेकिन अब वो अपनी गलती की जिम्मेदारी लेते हुए इस्तीफा दे रहे हैं। इस अधिकारी का दावा है कि इस घोटाले में मुख्य चुनाव आयुक्त और मुख्य न्यायाधीश भी शामिल थे। अब अधिकारी के इस दावे पर चुनाव आयोग का भी जवाब आ गया है। पाकिस्तान के अखबार डॉन की एक रिपोर्ट के मुताबिक रावलपिंडी के पूर्व आयुक्त लियाकत अली चट्ठा ने दावा किया कि जो उम्मीदवार चुनाव हार रहे थे उन्हें जिताया गया। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा, जो उम्मीदवार सत्तर हजार या अस्सी हजार वोटों से जीत रहे थे, हमने उनको हरवाया है। मैं सारे गलत काम की जिम्मेदारी ले रहा हूं और मैं आपको बता रहा हूं कि मुख्य चुनाव आयुक्त और मुख्य न्यायाधीश भी इस गड़बड़ी में पूरी तरह से शामिल हैं। देश की पीठ में छुरा घोंपने के बाद मुझे नींद नहीं आती है। मैं देश को तोड़ने का काम नहीं कर सकता। मैंने जो अन्याय किया है उसकी सज़ा मुझे मिलनी चाहिए और इस अन्याय में शामिल अन्य लोगों को भी सज़ा मिलनी चाहिए। लियाकत अली ने आगे दावा किया कि उन पर इस हद तक दबाव बनाया गया कि उन्होंने खुद की जान लेने के बारे में भी सोचा था, लेकिन फिर उन्होंने ये सोचा कि इससे बेहतर होगा कि वो इस गड़बड़ी को जनता के सामने ले आए, इसलिए उन्होंने ये फैसला किया। लियाकत के इस आरोप के बाद पाकिस्तान चुनाव आयोग का भी जवाब आ गया है। चुनाव आयोग ने लियाकत अली के सभी आरोपों को खारिज कर दिया है। आयोग का कहना है, चुनाव आयोग के किसी भी अधिकारी ने चुनाव परिणामों को बदलने के संबंध में कभी कोई निर्देश जारी नहीं किए। चुनाव आयोग जल्दी ही इस मामले की जांच कराएगा। वहीं पंजाब प्रांत के कार्यवाहक सूचना मंत्री आमिर मीर ने भी लियाकत अली चट्ठा के दावों को खारिज कर दिया है और उन्होंने कहा है, बल्कि उन्होंने ये आरोप ही लगा दिया है चट्ठा पर कि तेरह मार्च को वो रिटायर हो रहे हैं और रिटायरमेंट से पहले वो अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत करने की कोशिश कर रहे हैं। इधर जेल में बंद Imran Khan की पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी कि पीटीआई ने चुनाव में कथित धांधलेबाजी और वोटों की चोरी के खिलाफ देश भर में विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया है। तो ये तो हो गई खबर की बात, पर यह सच है कि पाकिस्तान की सेना, सरकार और हर विभाग में चरम का भ्रष्टाचार है। सब अपनी अपनी जेब भरने में लगे हुए हैं। सरकारी अधिकारियों और सेना को देश और देश के लोगों की कोई फिक्र ही नहीं है। लोकतंत्र के नाम पर सेना अपनी मनमानी कर रही है। जनता भले ही किसी को भी वोट दे, लेकिन प्रधानमंत्री वही बनता है जो सेना का चहेता होता है। और इस बार सेना का समर्थन Nawaz sharif को मिला हुआ है और Nawaz sharif भी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि चाहे जो करना पड़े लेकिन सरकार बन जाए। सोचिए, अगर इस चुनाव अधिकारी की बात में जरा भी दम है, ये सच है अगर हुई तो तो हर रूप से चरमराते पाकिस्तान में जी रहे लोगों की जिंदगी और ज्यादा खराब होने वाली है। यहीं लेते हैं विदा, देखते रहिए ABPLIVE. मेरा नाम है आयुष, धन्यवाद।